नमस्कार दोस्तों वोई शॉफ जैस्ट मेर में आपका स्वागत है मित्रों कोरोना का समय चल रहा है यहां नरेंतर आगे शागे बढ़ रहा है इस तर्मियान हम जो मानों है हमें क्या करना चाहिए मेरी एक निजी राय है मैं आपके सामने रखूँगा शायद हो सकता है आप मेरी राय से इत्तिफाक रखते हो तो मित्रों इस समय में थोड़ा बोत इदर उदर घूम लेता हूँ और मेडिया के जरीए मुझे जो कह सकते हैं जो मुझे आजादी मिली गी है उसके अंतरकत में जब भी घूमने के बाद जो नजारे देख रहा हूँ वहा नजारे हमें बड़े कैसकते हैं के मर्म को हमारे जगाते हैं तो उसमें मैंने जो सबसे पहले देखा यहां जो हमारे पक्षी है कबुतर है चड़ी है इनकी जो दिंचरिया है उसमें बदलाव आया है लेकिन एक सबसे बड़ी बात है उन्हें हम जो निरंतर महिलाए हम तो क्या परुश ये तरूं को द membrane टालती उसमें कमे आई हैं हमेरे चृत पर कची खाते हैं वहां में रखना चाहिए उसे के साथ पानी का एक पात्र जिसे हम परेंडा कहते हैं वैसे सरकार भी हमें कई वार आगा करती है हमें इसके लिए गर्मियों के मोसन में हमें रखने को कहती है और कोरोना का समय आया है और गर्मी ये साथ में है तो हमें थोड़ा विश्यस इस बात का ध्यान देन है कि हमें एक तो परेड़ा पानी का भरके वहां रखना है उसके साथ हमें कुछ उनके लिए खाने की वेस्था करने चाहिए यह मेरी निजी राय है मित्रों जो मैं कर रहा हूं मैं बहुत थोड़ा कर रहा हूं मुझे नहीं कहना चाहिए लेकिन जो मैं कर रहा हूं वो हमें पता रहा हूं. उशी के साथ स्वान, यानिकि जो कुत्ते है, गड़ों में पालतु है, उनकी एक अलग बात है, लेकिन जो हमारी गलि मौले में, या जब हम पास के सरवर के पास जाते हैं, तो वहां बड़ी तैदार थुर्चे, जिने हमारी जो जनता है, जो अपने हैं को ध यहां यह उनकी एक इस्तिति यहां है कि वहां निरंतर वीक से नजर आते हैं, तो अगर हम कहीं जा सकते हैं, जैसे हमारे पशुदर को सुबएक के समय चार और इसी के साथ हम हमारा समय किस तरह व्यतित करें, तो इसके लिए हमारे पास हमारी च्छताओं पर हम बागवानी ल बढ़ रहा है, तो यह छोड़ी-छोड़ी चीजे हैं, जो मैं कर रहा हूं, मुझे ऐसा लगा के साथ हो सकता है, मैं जो मेरी बाप है वह आपके सामने रखो, अगर वोई इसमें चुक है, वह भी इस तरह का कारिक कर सकता है, जल्दी जाते हैं, तो उन्हें भी हम दे सकते हैं, उसी के साथ, जैसे हमारे गो है, यानि की गाय है, गायों की इस्तिती बड़ी, क्योंकि जिनके पास, जिनका मालिक है, जो उन्हें लेता है, वह तो उन्हें बरावर ध्यान दे रहा है, लेकिन उसके बाद, जो गाय हैं, जिनका कोई मालिक नहीं है, जैसे कोई बैल है तो वहाँ आवारा घूम रहे हैं, उनकी इस्तधी बड़ी नाजुक है, जैसे वर्साद का मुसम होता है, तो वहाँ भीगते रहते हैं, तो वहाँ तो अपना प्राकरत एक आवास ढूंद लेते हैं, यहाँ वहाँ कहाँ भी जो भी उनके चथ मिलती है, लेकिन इस समय कौना के समय आदी बाहर ने निकल आये, और जो जीव घर-घर पहुंचता था, उन्हें कुछ ने कुछ खाने को देते थे, आज व्यप्ती की खुद की भी आर्थिक इस्तधी बड़ी कमजोर हो रही है, उसे भी अपना हिशाब किताब मेंटन करना पड़ रहा है, लेकिन जैसे स पूर्व हो रहे हैं, तो आप सब को जो मेरे सदेश्य हैं, उनको बहुत-बहुत हर एक बदाई उनी का यह चैनल है, उनी के मादन से मैं आपके सामने हर रोज एक नए विशे के साथ हाजिर हो रहा हूं, तो दोस्तों, सलामत रहें, सुखी रहें, और मुझे सुनते रहें और मुझे अपनी सुजाओं देते रहें, तो दोस्तों मुझे दे इजाजत, जय हिंद, जय भारत!